Dear student, platform of learning YouTube channel पर हम इस वीडियो में 6th क्लास की मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की वर्कशीट नंबर 8 को Solution के साथ एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। स्टार्ट करते हैं worksheet number 8। Let us play the game of age. Wow, यहाँ पर हम एक गेम खेलने जा रहे हैं जो कि एज के ऊपर है। यहाँ पर हम किस तरह से एज को फाइंड आउट करना है उससे रिलेटेड एक गेम प्ले करते हैं। देखिए यहाँ पर आपके पास चार कॉलम दिए गए हैं, column A, column B, column C और कॉलम डी। कॉलम ए में आपके पास कुछ एजेस गिवन हैं, जैसे 1 year, 3 year, 5 year, 7 year, 9 year, 11 year, 13 years and 15 year. Column B में भी आपके पास कुछ एजेस गिवन हैं, 2, 3, 6, 7, 10, 11, 14 एंड 15। कॉलम सी में भी कुछ एजेस गिवन है, 4, 5, 6, 7, 12, 13, 14 एंड 15। कॉलम डी में भी आपको कुछ एजेस दी गई हैं, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15। चलिए अब देखते हैं कि गेम क्या है। Let us understand. आओ देखें और गेम को समझें। पहला पॉइंट है हमारे पास, Mohan's age is in column A and column D. Mohan की जो एज है वह कॉलम ए में है और डी में है, but not in column B and column C, लेकिन बी और सी कॉलम में नहीं है। तो चलिए मोहन की एज फाइंड आउट करते हैं। कॉलम ए में है और कॉलम डी में है, ए में है और फिर डी में है, लेकिन कॉलम बी में और कॉलम सी में नहीं है। तो एक ऐसा नंबर जो ए और डी में तो है लेकिन बी और सी में नहीं है। देखिए यहाँ पर number 9, number 9 is column A, number 9 is in column D, but number 9 not in column B, number 9 not in column C. तो यहाँ पर मोहन की एज क्या हो जाएगी, 9 years. Mohan's age is 9 year. कैसा लगा आपको गेम? सिर्फ यही गेम है कि क्वेश्चन को पढ़कर और उसकी आपको एज फाइंड आउट करनी है। देखिए सेकंड पॉइंट क्या है, Ruhi's age is in column B only. Ruhi की जो एज है वो सिर्फ कॉलम बी में है। तो देखिए यहाँ पर एक ऐसा नंबर दिया गया है जो सिर्फ कॉलम बी में है, जो कि नंबर 2 है। ये देखिए 2 ए कॉलम में नहीं है, 2 कॉलम सी में भी नहीं है, 2 कॉलम डी में भी नहीं है। तो रूही की एज क्या है, 2 इयर्स। रूही 2 साल की है।
Now question number third, Taranjot age is in column A, column B and column D but not in column C. Taranjot की एज कॉलम ए में है, कॉलम बी में भी है और कॉलम डी में भी है। ए में है, बी में है और डी में भी है, लेकिन कॉलम सी में नहीं है। तो बताइए तरनजोत की एज कितनी है? जी हाँ, फाइंड आउट कीजिए तरनजोत की एज कितनी है। देखिए नंबर ढूंढते हैं। ए में 11 नंबर कॉलम ए में है, 11 नंबर कॉलम बी में है, 11 नंबर कॉलम डी में भी है, लेकिन कॉलम सी में 11 नंबर नहीं है। तो तरनजोत की एज क्या है? 11 ईयर्स, वह 11 साल का है। Now question number 4, John age is in column A, column B, column C as well as column D. John जो है वो कॉलम ए में भी है, कॉलम बी में भी है, कॉलम सी में भी है और कॉलम डी में भी है। देखिए यहाँ पर 15 column A, 15 column B, 15 column C, 15 column D. तो यहाँ पर जोन की एज क्या है? 15 ईयर। तो बच्चों कैसा लगा आपको गेम? यहाँ पर हमने कॉलम में से सबकी एज फाइंड आउट करी है। Let us do. चलिए अब कुछ और क्वेश्चंस दिए गए हैं उन्हें फाइंड आउट करते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, Rohit's age is in column A and column C but in column B and D, find Rohit age. देखिए कॉलम ए और सी में तो रोहित है, लेकिन कॉलम बी और डी में वो नहीं है। तो ऐसा नंबर ढूंढिए जो ए और सी में है। देखिए यहाँ पर नंबर 5 कॉलम ए में है, कॉलम सी में भी है बट कॉलम बी में नहीं है, कॉलम बी में नहीं है और साथ में कॉलम डी में भी नहीं है। तो यहाँ पर रोहित की एज कितनी हो जाएगी? 5 years. Next second question, Salman's age is in column B. Salman की एज कॉलम बी में है, कॉलम सी में है, कॉलम डी में भी है but not in column A. Salman की एज ए, बी और सी में है लेकिन डी में नहीं है। तो सलमान की एज कितनी है? 14 में। ये देखिए कॉलम बी में तो है, कॉलम सी में भी है, कॉलम डी में भी है, लेकिन कॉलम ए में ये नंबर नहीं है। तो यहाँ पर सलमान की एज कितनी होगी? 14 years. Now next question, question number third, what type of number do you see in column A? Column A में जो एजेस दी गई हैं वो कैसे नंबर्स हैं? पहले कॉलम ए की एजेस को देखिए, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 and 15। All these numbers are odd numbers. तो ये सारे के सारे नंबर जो हैं वो ऑड हैं।
Now question number four, try to find out age of your younger brother, sister और फ्रेंड यूजिंग अबव टेबल। आपके पास एक टेबल दी गई है, वही जो ऊपर है अभी मैंने डिस्कस करी, उसमें से अपने छोटे भाई की, बहन की और अपने फ्रेंड की एज को फाइंड आउट कीजिए। तो ट्राई बाय योर सेल्फ, यह क्वेश्चन आपको खुद से करना है। अपने भाई की एज देखिए कितनी है, वह कौन से कॉलम में है। अपनी सिस्टर की एज देखिए कितनी है, वह कौन से कॉलम में आती है। अपने फ्रेंड की एज देखिए कितनी है और वह कौन से कॉलम में आती है। तो यहाँ पर आपको उनके आंसर लिखने हैं। ये क्वेश्चन आप खुद ट्राई कीजिए। तो स्टूडेंट, ये है हमारी वर्कशीट का पूरा सॉल्यूशन। उम्मीद है आपको ये वर्कशीट अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। मैं आपके कमेंट्स का जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, have a nice day.